Hello friends, I am Nishant and you are watching FM CrystallClearr. Last ke video me hamne financial system ko samjha aur is video में हम hybrid financial instruments के बारे में बात करेंगे। अगर आप पूरे Financial management को आसान और सरल भाषा में समझना चाहते हैं तो इस चैनल के सारे वीडियोस आप शुरू से देखें, यानी एफ एम वन से स्टार्ट करें और एफ एम थर्टीन तक आएँ। आपके सारे टॉपिक्स के कंसेप्ट्स पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे। अभी चलिए हम hybrid financial instruments को समझते हैं। हमने debt instrumnet को discuss kiya hai और equity को भी हम discuss कर चुके हैं। Debt और equity instruments के combination को ही hybrid financial instrument कहते हैं, यानी कि hybrid financial instrument में debt और equity दोनों के ही गुण मौजूद होते हैं। अगर आप debt और equity को अच्छे से समझना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए लिंक को क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। कुछ common hybrid financial instruments हैं preference share capital, warrants, convertible debenture या Bonds और options. इसमें हम preference shares और Warrants पहले के video में discuss कर चुके हैं, जिसे आप ऊपर दिए गए लिंक को क्लिक करके देख सकते हैं। इस video में हम options और convertible debentures या Bonds को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है options. Option एक derivative security है। Derivative security उसे कहते हैं जिसकी कीमत उसके underlying asset से तय की जाती है। जैसे केचप की वैल्यू टोमेटो से डिराइव होती है और चिप्स की वैल्यू पोटैटो से डिराइव होती है। उसी तरह derivative security के underlying एसेट्स, शेयर्स इत्यादि कुछ भी हो सकते हैं, जिसके आधार पर derivative security की कीमत तय होती है। ऑप्शन भी इसी तरह का एक derivative security है। स्टॉक ऑप्शन की वैल्यू उसके शेयर्स की वैल्यू से तय होती है। एक स्टॉक ऑप्शन में जनरली 100 शेयर्स का अंडरलाइंग स्टॉक होता है और सिंगल शेयर्स की ट्रेडिंग नहीं होती है। मगर यहाँ पर हम उदाहरण में सिंगल शेयर के एग्जाम्पल लेंगे ताकि समझने में आसानी हो। ऑप्शन मुख्य रूप से दो तरह के होते हैं, कॉल ऑप्शन और पुट ऑप्शन। कॉल ऑप्शन में आपको खरीदने का अधिकार मिलता है और पुट ऑप्शन में आपको बेचने का अधिकार मिलता है। ये आपका अधिकार है, लेकिन आपकी यहाँ पर खरीदने या बेचने की बाध्यता नहीं होती है। पहले हम कॉल ऑप्शन को समझते हैं। कॉल ऑप्शन क्या है, इसे हम एक उदाहरण से समझेंगे। मान लीजिए कि एबीसी कंपनी के एक शेयर की कीमत सौ रुपये है अब आपको लगता है कि इस शेयर की कीमत 30 दिन पर 150 हो जाएगी। अब आप इस शेयर को अभी खरीदकर 30 दिन पर बेचकर प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, लेकिन फिर आपको डर लगता है कि कहीं इसकी कीमत घटकर 50 रुपये हो गई तब आपको भारी नुकसान होगा। अब आपको एक ऑप्शन दिया गया है कि आप पाँच रुपये देकर उस सौ रुपये के शेयर को खरीदते नहीं बल्कि बुक कर लेते हैं। अब अगर 30 दिन पर उसकी कीमत 150 हो गई तो 100 रुपये और देकर आप उस शेयर को खरीद कर 150 रुपये में बेचते हैं और 45 रुपये प्रॉफिट कमाते हैं। और अगर 30 दिन के बाद उसकी कीमत घटकर 50 रुपये हो गई तो अब आप उस शेयर को 100 रुपये में नहीं खरीदेंगे, क्योंकि ऐसा करने से आपको नुकसान होता है। जब आप उस शेयर को नहीं खरीदते हैं तो आपका मात्र पाँच रुपये का ही नुकसान होता है जो आपने उस शेयर को बुक करते वक्त दिए थे। यहाँ पर आप एक पाँच रुपये का प्रीमियम देकर एक ऑप्शन ले रहे हैं जिसमें आपको भविष्य में शेयर को खरीदने का ऑप्शन दिया गया है। अगर ये आपके लिए प्रॉफिटेबल होता है तो आप इसे खरीदते हैं और अगर उस समय ये आपके लिए नुकसानदायक होता है तो आप नहीं खरीदते हैं। वैसे में आपका बस प्रीमियम या बुकिंग अमाउंट का ही नुकसान होता है और आप एक बड़े नुकसान से बच जाते हैं। यहाँ पे आपको शेयर खरीदने या ना खरीदने का जो ऑप्शन दिया गया है उसे कॉल ऑप्शन कहते हैं। इस उदाहरण में जो पाँच रुपये शेयर को बुक करने के लिए दिया गया था उसे प्रीमियम कहते हैं और हम जब उस सौ रुपये के शेयर को तीसवें दिन खरीद लेते हैं तो ये सौ रुपया उस ऑप्शन का स्ट्राइक प्राइस या एक्सरसाइज प्राइस कहलाता है, क्योंकि इसी प्राइस पर ऑप्शन को एक्सरसाइज किया गया है। यहाँ पर इस ऑप्शन का एक्सपायरेशन डेट उसका तीसवां दिन है जिस दिन उस ऑप्शन को एक्सरसाइज किया गया। ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट का अंतिम दिन उसका एक्सपायरेशन डेट कहलाता है। यहाँ पर ऑप्शन का 30 दिन का कॉन्ट्रैक्ट था तो तीसवें दिन की तारीख इसकी एक्सपायरेशन डेट होगी। अब आइए पुट ऑप्शन को समझते हैं। पुट ऑप्शन में आपको स्टॉक ऑप्शन को बेचने या ना बेचने का अधिकार दिया जाता है बिना किसी बाध्यता के। एक दूसरा उदाहरण लेते हैं। मान ले कि आपके पास एक कार है जिसकी कीमत 10 लाख रुपए है। अब आपको डर है कि आपकी कार अगर डैमेज हो गई तो आपके 10 लाख रुपए चले जाएंगे। ऐसे में आप उस कार का इंश्योरेंस कराते हैं। उसके लिए मान ले कि आप बीस हज़ार रुपये का प्रीमियम देते हैं, जिससे आपकी गाड़ी एक साल के लिए सुरक्षित हो जाती है। अब अगर गाड़ी को कुछ भी हुआ तो उसका सारा नुकसान इंश्योरेंस कंपनी पे करती है और आपके 10 लाख रुपए सुरक्षित होते हैं। पर अगर आपकी गाड़ी को कुछ भी नहीं हुआ तो आपके बस प्रीमियम अमाउंट का ही नुकसान होता है।
पुट ऑप्शन भी कुछ इसी तरह का है। इसमें भी आप कुछ प्रीमियम देकर शेयर की वैल्यू को इंश्योर्ड कर देते हैं। पुट ऑप्शन में आप कुछ प्रीमियम देकर किसी शेयर को एक निश्चित दाम पर एक निश्चित तारीख पर बेचने का अधिकार पाते हैं। मान लीजिए कि आपने एक पुट ऑप्शन लिया जिसमें आप तीसवें दिन पर एक शेयर को सौ रुपये में बेचने का अधिकार लेते हैं। इसके लिए आपने प्रति शेयर पाँच रुपये का प्रीमियम पे किया। अब अगर उस शेयर की कीमत तीसवें दिन कितनी भी गिर जाए तो भी आप उसे सौ रुपये प्रति शेयर के हिसाब से ही बेच सकते हैं। लेकिन इसके उलट अगर उसकी कीमत एक सौ पचास रुपये हो जाती है तो आप उस शेयर को सौ रुपये में बेचकर नुकसान नहीं उठाना चाहेंगे और आप इस पुट ऑप्शन को एक्सरसाइज नहीं करेंगे। ऐसे में आपका बस प्रीमियम अमाउंट का ही नुकसान होगा और आप एक बड़े नुकसान से बच जाते हैं। ऑप्शन कब एक्सरसाइज किया जा सकता है उसके आधार पर इसे दो भागों में बांटा जाता है। पहला है यूरोपियन ऑप्शन। जब ऑप्शन सिर्फ मैच्योरिटी डेट और एक्सपायरेशन डेट को ही एक्सरसाइज किया जा सके तो उस तरह के ऑप्शन को यूरोपियन ऑप्शन कहते हैं। इंडिया में यूरोपियन ऑप्शन ही ज़्यादा चलता है। दूसरा है अमेरिकन ऑप्शन। जब ऑप्शन मैच्योरिटी डेट और एक्सपायरेशन डेट के पहले तक कभी भी एक्सरसाइज किया जा सके तो उसे अमेरिकन ऑप्शन कहते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा भी ऑप्शन में और भी बहुत कुछ है जानने के लिए। अगर आप ऑप्शन के बारे में और ज़्यादा डिटेल में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएं। अब आगे बढ़ते हैं और CONVERTIBLE DEBENTURE या बॉन्ड को समझते हैं। CONVERTIBLE DEBENTURE या BONDS. CONVERTIBLE DEBENTURE या BONDS एक ऐसा फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है जिसमें BONDS को आंशिक या फिर पूरे तरीके से equity या शेयर्स में कन्वर्ट किया जा सकता है। BONDS या डिबेंचर के द्वारा कोई कंपनी निवेशक से कर्ज लेती है और बदले में उसे इन पैसों को पहले से तय इंटरेस्ट के साथ एक निश्चित समय पर चुकाती है। जबकि equity instruments के द्वारा कोई कंपनी निवेशक को अपनी कंपनी की हिस्सेदारी बेचती है। CONVERTIBLE DEBENTURE या BONDS में निवेशक के पास ये अधिकार होता है कि वो कुछ शर्तों के साथ इन BONDS या डिबेंचर्स को equity इंस्ट्रूमेंट या शेयर में कन्वर्ट कर सके। ऑफर डॉक्यूमेंट या प्रोस्पेक्टस में कन्वर्जन के सारे शर्त लिखे होते हैं, जिसमें प्रमुख हैं कन्वर्जन रेशियो, कन्वर्जन प्राइस और कन्वर्जन टाइम। एक CONVERTIBLE DEBENTURE पे जितने शेयर्स मिलेंगे वो कन्वर्जन रेशियो कहलाता है। कन्वर्जन टाइम एक पीरियड है CONVERTIBLE DEBENTURE के इश्यू होने से लेकर उस डेट तक जिस डेट के बाद से इसे कन्वर्ट किया जा सकता है। कन्वर्ट करते समय हर एक ऑर्डिनरी शेयर के लिए जो प्राइस पे किया जाता है उसे कन्वर्जन प्राइस कहते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये थे कुछ common hybrid financial instruments. अगर इस video में आपको किसी भी तरह की कोई कंफ्यूजन हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में लिखें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching this video.